Hello friends, welcome back to my channel. आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं poisoning का टॉपिक। इसमें हम देखेंगे definition, causes, sign and symptom and treatment. तो सबसे पहले हम समझते हैं definition. Poison are the substance that if taken in sufficient quantity can cause temporary और permanent damage to the body. यानी कि पॉइजन एक ऐसा सब्सटेंस है जो कि सफिशिएंट क्वांटिटी में अगर ले लिया जाए, यानी कि उतना ले लिया जाए जितना शरीर को poisoning कर सकता है, शरीर में हानिकारक हो सकता है, तो वो हमारे शरीर में क्या करेगा, टेम्प्रेरी या फिर परमानेंट डैमेज कर देगा, हमारी बॉडी को ख़राब कर देगा, इवन ये डेथ भी कॉज कर सकता है। ये होता है पॉइजन, ठीक है। कुछ भी मेडिसिन है, है तो वो मेडिसिन किसी डिजीज़ के लिए है, किसी प्रॉब्लम के लिए है, दर्द की दवाई है, चाहे बुखार की दवाई है, लेकिन अगर उसकी ओवरडोज अगर ले लें हम, सफिशिएंट क्वांटिटी उसको ओवरडोज कर लें, तो वो भी poisoning कर देगा, है ना। कितने सारे कीटनाशक होते हैं खेतों में, उनसे भी poisoning हमारे को हो सकती है, हमारी स्किन से भी poisoning हो सकती है, हमारे इन्हेलेशन से भी poisoning हो सकती है, बहुत तरीके से poisoning हो सकती है। नेक्स्ट देखते हैं, poison enter the body through. Body के अंदर पॉइजन कैसे कैसे एंटर होता है, इसका एक निमोनिक है लियाम एंड ई। आपको याद रखने के लिए ये निमोनिक है। तो ये निमोनिक में क्या है, एल से है lungs by breathing fume in, injection by needle, absorption through your skin, mouth by swallowing things and eyes, splash in the eyes. यानी कि हम अगर ब्रीदिंग करते हैं, पॉइजनस सब्सटेंस को अगर ब्रीथ कर लिया है ना, तो फिर लंग्स के थ्रू वो भी poisoning क्रिएट कर सकता है। poisoning जब होती है तो वो लंग्स पे बहुत इफेक्ट करती है, जिसकी वजह से डेथ का ये मेन एक कारण बनता है, सांस की प्रॉब्लम। फिर है इंजेक्शन बाय नीडल। आपने ऐसी कोई नीडल, पेशेंट की नीडल आपस में एक्सचेंज कर दी, सॉरी एक्सचेंज तो नहीं, एक पेशेंट की नीडल दूसरे को भी लगा दी, तो इससे भी प्रॉब्लम हो सकती है, poisoning हो सकता है। तो कोई ऐसा पॉइजनस इंजेक्शन है वो किसी को लग गया अगर, तो poisoning हो जाएगी। ये एक तरीका हो सकता है। इसलिए हर एक पेशेंट का सिरिंज बदलना चाहिए, हर एक इंजेक्शन के साथ बदलना चाहिए और अलग-अलग सेपरेट रखनी चाहिए। Absorption through your skin, skin के अब्जॉर्प्शन में कोई पॉइजनस सब्सटेंस आ गया तो ये भी poisoning कर लेगा, है ना। हम सिर्फ माउथ से ही नहीं लेते, हमारी स्किन भी बहुत कुछ लेती है। ये भी एक एंट्री का पाथ है बॉडी में। आप तेल लगाते हो, वो स्किन के रोम छिद्रों से जो छोटे पोर्स होते हैं, स्मॉल पोर्स, उनसे अंदर चला जाता है। तो इस तरह स्किन के अब्जॉर्प्शन से भी हो सकता है। माउथ बाय स्वेलोइंग थिंग्स, कुछ स्वेलो कर लिया पॉइजनस सब्सटेंस तो हो जाएगा। जैसे कुछ लोग सुसाइड करते हैं, कुछ कुछ पॉइजनस सब्सटेंस ले लेते हैं तो उनको प्रॉब्लम होती है, डेथ हो जाती है कई बारी तो। नेक्स्ट है इसमें कि eye splashes in the eyes, आँख में ऐसा कुछ स्प्लैश चला गया, पॉइजनस सब्सटेंस आँख में चला गया तो वो भी poisoning करेगा। इतने सारे इसके यानी कि बॉडी के अंदर पॉइजन एंटर हो सकता है इन सारे रूट्स से।
Causes देखिए क्या कारण हो सकते हैं poisoning के। Leaving medicine within the reach of children, बच्चों के पहुंच में अगर दवाइयाँ हैं तो वो खा पी लेंगे उनको, बच्चे पूरी सिरप की सिरप पी जाते हैं, कोई उनको दवाई कोई कड़वी नहीं लगती, पूरे पैकेट वो दवाई के जो पत्ते होते हैं सब खा लेते हैं, तो वो पॉइजन उनको कर देगा। Carelessness on the part of parents, parents बच्चों पे ध्यान नहीं दे रहे हैं, वो क्या कर रहे हैं कोई पता नहीं है, केयरलेस हैं, लापरवाह हैं, तो उनकी पेरेंट्स की गलती से भी poisoning बच्चों को हो सकता है ऐसा, है ना, उनकी पहुंच में कोई चीज़ें हैं तो फिर। नेक्स्ट है improper storage and disposal of poisoning substance. जो poisoning सब्सटेंस है उनका स्टोरेज प्रॉपर नहीं है, यानी कि आपने आसपास में खुले में ही पॉइजनस सब्सटेंस रखा है या फिर डिस्पोजल अच्छे से नहीं किया, फेंकना था शीशे की ऐसी फेंक दी, उसको डिस्कार्ड नहीं किया, तो ये भी poisoning का कारण बन सकता है। तो जो पॉइजनस सब्सटेंस होते हैं एक तो वो ढंग से रखने चाहिए, लॉक करके या फिर अलमारी में रखो, सामने रखोगे तो कुछ मिस यूज़ उसका हो सकता है। Improper use of insect spray, insect spray से कैसे होगा फ्रेंड्स, जैसे कि आपने इंसेक्ट स्प्रे, हम कॉकरोच मारने का स्प्रे यूज़ करते हैं, हिट वगैरह, उसको कोने में लगाया, कहीं कहीं लगाया, और फिर कई बार वो खाने की चीज़ पे भी छिड़का जाता है और फिर वो जब कोई खाएगा तो उसको poisoning हो सकती है, ठीक है। किसी फ्रूट पे छिड़क दिया आपने मान लीजिए, खाने की चीज़ में, एक दाल में या किसी भी उसमें चाहे, और फिर उसे वॉश नहीं किया, ऐसे खा लिया तो हो जाएगी poisoning. Mixing alcohol and medicine, एक ये भी कारण है कि मेडिसिन और अल्कोहल यदि मिक्स होंगे तो कारण बन सकता है poisoning का। कीपिंग अनलेबल्ड मेडिसिन, लेबल ही नहीं है, पता ही नहीं है कौन सी दवाई है और वो ऐसे ही किसी ने ले ली तो poisoning कर लेगी। मान लो प्रॉब्लम कुछ और थी, दवाई आपने बिना लेबल की खा ली, वो दवाई पता नहीं किस प्रॉब्लम की थी और वो किसी ने ले ली तो वो उस पर्सन को poisoning कर देगी दवाई, ठीक है, अनलेबल्ड जो मेडिसिन है। उसके बाद है taking medicine in the dark. Dark में रखने से मेडिसिन को क्या होता है कि वो ख़राब होने का रहता है कि ख़राब हो सकती है दवाई, तो फिर वो poisoning कर सकती है। इनहेलेशन और स्वैलोइंग ऑफ डेंजरस सब्सटेंस, कुछ डेंजरस सब्सटेंस, कोई poisoning, पॉइजनस पदार्थ ऐसा है जो कि स्वेलो अगर कोई कर ले, उसको सूंघ ले तो फिर poisoning हो जाएगी, ये भी कारण है। Poison transferred from the original container to jar और सॉफ्ट ड्रिंक बोटल्स, पॉइजन जो है वो ट्रांसफ़र भी हो सकता है जो सॉफ्ट ड्रिंक की बोटल्स हैं या फिर जार में, या फिर इस तरह से भी कि poison पॉइजन वाली बोतल थी, मान लीजिए कोई जहरीले पदार्थ की बोतल थी, आपने खाली करी, वो अच्छे से वो वॉश नहीं हुई या फिर बिल्कुल भी किसी ने वॉश नहीं की, उसमें पानी डाला, जूस डाला और उसको पी गए, तो ये भी poisoning क्रिएट कर सकता है। इस तरह से भी हो सकता है, यानी कि बहुत तरह से poisoning हो सकती है, बहुत इसके कारण है। साइन एंड सिम्टम समझ लेते हैं।
अच्छा, तो अगर किसी को ना poisoning हो जाए, उसने चाहे वो गलती से पॉइजन बॉडी में एंटर हो जाए, तो क्या साइन एंड सिम्टम दिखेंगे, लक्षण दिखेंगे? एक तो अब्डोमिनल पेन होगा, वॉमिटिंग हो सकती है, नोजिया हो सकता है, डिजीनेस, पेशेंट को ना चक्कर आना शुरू हो जाएगा, नींद नींद में वो रहेगा, हेडेक हो सकता है, डिफ़िकल्टी ब्रीदिंग हो सकती है, और ये आपने देखा होगा साइनोसिस, शरीर नीला पड़ने लग जाता है, जो भी जहरीला पदार्थ कोई खा ले तो शरीर उसका नीला पड़ना शुरू हो जाता है, और मुंह में से झाग भी निकलता है, ये भी आपने देखा होगा टीवीज़ वगैरह में दिखाते हैं फिल्मों में। और pulse get faster and feeble, fast भी हो सकती है बहुत ज़्यादा, या फिर बिल्कुल वीक हो जाएगी, कम सुनाई देगी, बिल्कुल शैलो हो जाना, मतलब कि। Respiration rapid and shallow, respiration भी ज़्यादा हो सकती है, कम हो सकती है। Burn due to the corrosive poison, corrosive poison से क्या हो सकता है, बर्न हो सकता है। कोरोजिव वो जो यूज़ करते हैं ना कुछ सब्सटेंस खेतों वगैरह में भी। अनकॉन्शियसनेस, पेशेंट डिसऑरिएंट अनकॉन्शियस हो सकता है, बेहोश हो सकता है। ट्रीटमेंट के लिए क्या करेंगे फ्रेंड्स? ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहला काम है कि पुलिस को इन्फॉर्म कर दिया जाए, पुलिस को पता होना चाहिए, क्योंकि फिर ये इलीगल हो जाता है, केस बन जाता है इसका, क्योंकि हो सकता है सुसाइड केस हो, हो सकता है किसी ने पॉइजन किसी को दिया हो, ऐसा भी हो सकता है ना। और फर्स्ट एड फिर समझते हैं हम फर्स्ट एड में क्या करेंगे। पहला है कि भाई पुलिस को इन्फॉर्म होना चाहिए। Treat the victim as unconscious and bring the nearest hospital as quickly as possible. जितना जल्दी हो सके उसको हॉस्पिटल ले जाने की कोशिश करनी चाहिए कि जल्दी से जल्दी हम पर्सन को हॉस्पिटल पहुंचाएं। Find out what poison he she swallowed. ये भी ट्राई करना चाहिए कि क्या लिया है उसने, क्या पॉइजन हुआ है उसको, किस टाइप की poisoning है, ताकि उसका एंटीडोट देके फटाफट से पेशेंट को हम उसकी जान बचा सकें, क्योंकि एंटीडोट होते हैं हर एक चीज़ का, कोई भी पॉइजन हो जाए, बट अगर पता ही नहीं है कि क्या पॉइजन उसने लिया है, क्या कुछ खा के वो ऐसे मर गया है, मतलब उसको क्या हो गया है, तो फिर पता नहीं चल पाएगा और फिर यानी कि ये रिस्क बन जाएगा लाइफ के लिए उस पेशेंट की, फिर लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन ही बन सकती है। If the patient has burned lipped mouth और tongue, don't make the person vomit. अगर तो जो पेशेंट है उसके होंठ जो है वो जल रहे हैं, माउथ जल रहा है, टंग जल रही है, तब उसको वॉमिट के लिए नहीं करना है कि भाई वॉमिट वो करे, वॉमिट कर रहा। वैसे तो पहला पहला स्टेप तो यही है कि वॉमिट कर देना चाहिए, वॉमिट करवानी चाहिए कुछ भी करके, चाहे मुंह में उंगली डाल के उसके वॉमिट वॉमिट करवाओ। लेकिन अगर जल रहा है तो वॉमिट नहीं करनी, तो फिर हॉस्पिटल जाके उसको राइल्स ट्यूब डाल के, यानी कि नाक से जो नली डालते हैं वो उसके पेट तक जाएगी, फिर एस्पिरेट करा के डॉक्टर जो है वो जहर को निकालेंगे। ये तरीका इसमें होगा। Make the person vomit by giving four or more glass of warm water with salt or baking soda in it to dilute the poison, milk to protect the digestive tract lining.
ये जो लाइन है ये कह रही है फ्रेंड्स कि जो पर्सन होता है ना जिसने पॉइजन करा होता है तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा ना पानी में जो पानी है उसमें या तो बेकिंग सोडा डाल दो या फिर उसमें खूब सारा नमक डाल दो, पाँच पाँच चम्मच चार चम्मच नमक डाल दो। इससे क्या होगा, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस हो जाएगा बॉडी का, है ना, और फिर वो वॉमिट हो जाएगी उसको, बिल्कुल इम्बैलेंस होने से वॉमिट हो जाएगी। ये करना चाहिए। मिल्क जो होता है वो प्रोटेक्ट करता है डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की लाइनिंग की, तो ताकि उसने जो जहर खा लिया है उसकी वजह से हमारा जो डाइजेस्टिव ट्रैक्ट की लाइनिंग होती है ना वो भी अफेक्ट होती है, तो मिल्क वो लाइनिंग को प्रोटेक्ट करता है। नेक्स्ट है line, putting a finger down his throat to induce vomiting, यानी वॉमिटिंग कराने की कोशिश करनी है। फर्स्ट एड में हम ये सब कुछ कर सकते हैं कि उसके मुंह में उंगली डालिए और वॉमिटिंग वो कर दे पर्सन। और अगर तो जैसे कि जल रहा है तब वॉमिट नहीं करानी है, जैसे कि यहाँ पे हमने ऊपर पढ़ लिया था। Give one tablespoon of syrup ipecac if possible. ये एक सिरप आती है जिससे कि वॉमिटिंग होती है, ये सिरप का नाम है फ्रेंड्स, तो ये भी दे सकते हैं अगर आपके पास है घर पे, आप ला सकते हो। तो इससे क्या होता है कि एक चम्मच देने से ना वॉमिटिंग आती है। After vomiting give him her an activated charcoal powder mixing with water, milk with egg, four flour milk with water, crumbed burn toast. ये एक तरीके बताए हैं कि वॉमिटिंग अगर हो जाती है तो उसके बाद ये भी कर सकते हैं। जो ये एक्टिवेटेड चारकोल पाउडर है ना फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छा चीज़ है poisoning के लिए, क्योंकि क्या होता है कि चारकोल जैसे ले लेते हैं ना वाटर में मिक्स करके, तो वो जितना भी जहरीला पदार्थ है, पॉइजन है, उसको पॉइजन को अपने आप में अब्जॉर्व कर लेता है, है ना। उसके पेट में पॉइजन है उसे चारकोल अब्जॉर्व कर लेगा खुद में और फिर वो एक्सक्रीट हो जाता है बॉडी से, यानी कि बाद में, तो प्रॉब्लम नहीं होती कुछ भी। इसके अलावा ये सारी चीज़ें भी दे सकते हैं। Shift the victim to hospital, तो हॉस्पिटल उसको शिफ्ट करना है ताकि उसका ऑब्जर्वेशन होता रहे वहाँ पे। अगर कुछ भी ऐसे कुछ खतरा है जान का तो वहाँ पर हॉस्पिटल में तो ऑब्जर्वेशन रहता ही है, तो हॉस्पिटल ज़रूर उसको शिफ्ट करना है। तो फ्रेंड्स ये था आज का टॉपिक, बहुत ही ईजी टॉपिक है, देखो कितना आसान सा था सारा का सारा पूरा का पूरा टॉपिक। तो ये आप इसके नोट्स बना सकते हो, आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल ये रहेगा। और इसके अलावा ये जो नोट्स हैं ये हमारे telegram group में है, nursing criteria के नाम से। बहुत बच्चे पूछते हैं कि क्या है लिंक, तो telegram ग्रुप का nursing criteria ही नाम है, आप सर्च करोगे आपको मिल जाएगा। जल्दी से ज्वाइन कर लो आप वहाँ पर भी। And thank you so much for watching.